प्रश्नावली 6.5 का प्रश्न 5 में कहता है ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए सी बराबर बी सी है। यदि ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर है तो सिद्ध कीजिए कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। तो ये जस्ट अपोजिट है चौथे प्रश्न का, जो प्रश्न चौथा था 6.5 का, उसी का अपोजिट बना दिया है इस प्रश्न को। तो यहाँ पर एक समद्विबाहु त्रिभुज बना लेते हैं हम जिसमें ए सी बराबर बी सी है। तो यहाँ पर ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज बना लिए जिसमें ए सी बराबर बी सी है और हमें सिद्ध करना है कि जो कोण सी है वो समकोण है, यानी कि ए बी सी त्रिभुज समकोण है, ये हमें सिद्ध करना है। तो यहाँ पर सीधे सीधे इसकी उत्पत्ति कर देते हैं हम, चूँकि दिया है हमें लिख देंगे ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए सी बराबर बी सी है और ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी है, टू ए सी स्क्वायर है। तो यहाँ पर हम इसी को ले लेते हैं ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर को। तो यहाँ पर इस तरफ ज्यों का त्यों रहेगा ए बी स्क्वायर, यहाँ पर टू ए सी स्क्वायर को इस प्रकार लिख सकते हैं A C square plus A C square. अब यहाँ पर हम आगे सॉल्व करेंगे तो इस तरफ ए बी स्क्वायर ज्यों का त्यों रहेगा, यहाँ पर ए सी स्क्वायर ये ज्यों का त्यों रहेगा। अब ए सी स्क्वायर ये वाला दूसरा ए सी स्क्वायर है, चूँकि ए सी बराबर बी सी है तो ए सी स्क्वायर की जगह पर बी सी स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर लिख दिया। अब यहाँ पर देखेंगे ए बी स्क्वायर ये है कर्ण, ए बी है कर्ण और ए सी स्क्वायर, ए सी स्क्वायर ये है लंब और जो बी सी स्क्वायर है ये है आधार। तो यहाँ पर कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग, यहाँ पर इस प्रकार समीकरण ये बन चुका है। तो ये कहलाती है क्योंकि पाइथागोरस प्रमेय का विलोम, पाइथागोरस प्रमेय का विलोम कहता है कि किसी त्रिभुज में बड़ी भुजा का वर्ग, तो बड़ी भुजा है ए बी, बड़ी भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर है, अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर है। तो बड़ी भुजा का सम्मुख कोण समकोण होता है। तो बड़ी भुजा ए बी है, इसका सम्मुख कोण है सी, तो ये सी समकोण होगा। तो यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय के विलोम से ए बी सी त्रिभुज एक समकोण त्रिभुज है। तो यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय के विलोम से कोण सी बराबर 90 अंश, यानी कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। तो यहाँ पर ये प्रश्न सिद्ध होता है। इस प्रकार आप इस प्रश्न को अच्छी तरह से नोट कर लीजिए।